हाई वीवर्स, जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम आपके साथ सेर करेंगे चटपटे आलू 65 की रेसिपी आसान फूट रेसिपी इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले तो चलिए सुरू करते हैं आलू 65 बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिये हैं 5 मेडियम साइस के आलू इन आलूओं को छील कर 2-3 बार पानी से धोने के बाद हम इने कद्दूकस कर लेंगे सारे आलू को कद्दुकस करने के बाद हम इस तरह से पानी के भरे एक बोल में एट कर देंगे आलू को कद्दुकस करने के लिए हमें इस मोटे वाले स्रेडर का इस्तिमाल करना है अब कद्दू कस किये हुए आलू को इस तरह से हमें पानी से अच्छे से धो लेना है ताकि इसका जो स्टार्च है वो पूरी तरह निकल जाए पानी से अच्छी तरह आलू को धोने के बाद अब इस तरह से निचोड़ कर हम इसका सारा पानी निकाल लेंगे गिस पानी में हमने आलू को धोया है इस पानी का कलर देखकर आपको अंदाज़ा हो ही गया है कि आलू में कितना सारा स्टास था इसलिए आलू को अच्छी तरह से धोकर इसका सारा स्टास निकालना जरूरी है इनको पानी से अच्छी तरह धोग कर सारा पानी निकलने के बाद हमने एक बोल में ट्रांसफर कर लिया है अब हम इसमें एट करेंगे देट टीस्पून लाल मिश पाउडर एक टीस्पून नमक एक टीस्पून अद्रकोल लेसुन का पेष्ट हाफ टीस्पून काली मिश पाउडर और एक टीस्पून जीरा पाउडर इसी के साथ हम इसमें एट करेंगे 5 तेबल स्पुन मेदा और एट करेंगे 5 तेबल स्पुन कॉन फ्लोर आप यहाँ पर कॉन फ्लोर की जगह 5 तेबल स्पुन चावल के आटे का भी इस्तिमाल कर सकते हैं अब इन सारे ingredients को आलू के साथ अच्छे से mix कर लेंगे सारे ingredients को अच्छी तरह mix करने के बाद अब हम इनको fry कर लेंगे आलू 65 को fry करने के लिए हमने तेल को अच्छे से गरम कर लिया है अब हम गेस की flame को medium करेंगे और medium flame पर इनको अच्छे से fry कर लेंगे देखिए हमें इनको फ्राइ करते वाग गेस की फ्लेम को मेडियम ही रखना है क्यूंकि हमने यहां पर जो आलू इस्तिमाल किये हैं वो कच्छे हैं एक तरफ से 5-7 मिनिट तक अच्छे से फ्राइ करने के बाद इनको पलट कर दूसरी तरफ से भी 5-7 मिनिट के लिए फ्राइ कर लेंगे यह देखिए यह अच्छे से फ्राइ हो चुके हैं अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी के आलू सिख्तिफाई को भी इसी तरह से फ्राइ करेंगे अभर तयार करेंगे तड़का के लिए हमने 3 टेबल स्पून तेल अच्छे से गरम कर लिया अब हम इसमें एट करेंगे एक टेबल स्पून बारिक कट्टा हुआ लहसुन और हाफ तीसपून जीरा गेस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे दसे बारा सेकेंड के बाद हम इसमें एट करेंगे तीन से चार सुखी लाल मेच और पांथ बड़ी हरी मेच जिनको हमने बीच में से कट कर लिया है इसी के साथ इसमें एट करेंगे कडी पत्ता अब तीस से पेंती सेकेंड के बाद हम इसमें एट करेंगे फ्राइ किये हुए आलू सिश्टी फाई करें अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे बढ़ियासा कलर देने के लिए चाट μας जाओ करेंगे हाफ टीस्पून कश्मीलाल मिच पाउडर और दोचूटकी रेड़ फूड कल और इसे चट्पटा बनाने के लिए करेंगे हाफ टीस्पून चाट मसाला इन सब को दही के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे चाट मसाला, रेड फूट कलर और कस्मिली लाल मिल्च पाउडर को हमने दही के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसमें एट कर देंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक से देड़ मिनिट के बाद गेस की फ्लेम को ओफ कर देंगे इसी के साथ आलू 65 बनकर तयार है हम इसे डिस आउट कल लेंगे तो खाने के लिए तयार है चटपटे आलू 65 अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें और कॉमेंट बुक्स में जरूर बताएं कि ये रेसी बे आपको कैसी लगी अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हमबल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब के बिना और बेल आइकन को प्रेस के बिना ना जाए